मैं लेकर आई हूँ आपके लिए रसमलाई केक की रेसिपी। ये बहुत ही यूनिक कॉम्बिनेशन है केक का और रबड़ी का, जो टेस्ट में बिल्कुल रसमलाई जैसी लगेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम इसकी रेसिपी बनाना। यहाँ पर हमने लिया है वन थर्ड कप दही। दही बिल्कुल भी खट्टा नहीं होना चाहिए, फ्रेश दही लीजिएगा। और हाफ कप पिसी हुई चीनी, ये घर की पिसी हुई चीनी ली है। और वन थर्ड कप ही यहाँ पर रिफाइंड ऑयल लिया है। आप कोई भी ऑयल ले सकते हैं, बस इतना ध्यान रखें कि ये अनफ्लेवर्ड ऑयल हो, जैसे मतलब मीठा तेल हुआ, मूंगफली का तेल हुआ, ये ना लें आप। कोई भी सिंपल रिफाइंड ऑयल ले लीजिए और इसे अच्छे से एक से डेढ़ मिनट तक एक विस्कर की सहायता से इसे मिक्स कर लीजिए। मतलब ये कि इसको अच्छे से मिक्स हो जाना चाहिए, तीनों चीज़ों को बिल्कुल भी एक दूसरे से मिल्क मिक्स हो जाएंगे। चाहे आप हैंड ब्लेंडर से भी मिक्स कर सकते हैं या आप एक स्पून से मिक्स कर सकते हैं या फिर आप इस तरह से एक विस्कर की सहायता से भी मिक्स कर सकते हैं। तो इन तीनों चीज़ों को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब हम इसमें ड्राई इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो ड्राई इंग्रेडिएंट्स हमेशा छान कर डालें। तो यहाँ पर छलनी में मैंने ले लिया है हाफ टी स्पून यहाँ पर बेकिंग पाउडर लिया है और one fourth cup, one third का टेबल स्पून यहाँ पर बेकिंग सोडा डाला है। और ये एक कप मैंने मैदा लिया है। तो अब इसे अगर ग्राम्स के हिसाब से बताऊं तो 120 ग्राम है ये हमारा मैदा। अब इन सारी चीज़ों को मैं छान लेती हूँ अच्छे से और छान के इन्हें मिक्स कर लेंगे विस्कर की सहायता से ही। अब केक का बैटर तैयार करेंगे। तो इन्हें अच्छे से इस तरह से मिक्स कर लीजिए। अब बैटर बनाने के लिए अब इसमें हम डालेंगे दूध। तो दूध जो भी आप लें रूम टेम्परेचर का लें। तो इसे थोड़ा थोड़ा डालकर हम इसे रिबन कंसिस्टेंसी का हमें एक बैटर चाहिए है। तो हम इसे मिक्स करते हुए दूध मिक्स करते रहेंगे। यहाँ पर थोड़ा थोड़ा करके डालूंगी। जैसा कि नॉर्मल केक का बैटर बनाते हैं हम उसी तरह का इसका बैटर बनाकर तैयार करेंगे। तो ये मैंने थोड़ा सा और डाल दिया, पूरा मुझे इसमें लगा है हाफ कप दूध लगा है इसके अंदर बैटर को बनाने के लिए। और ये हमारा बिल्कुल सही बैटर बनकर तैयार हो गया है। मैं इसकी कंसिस्टेंसी आपको दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल रिबन कंसिस्टेंसी का बैटर बनकर हमारा तैयार हो गया है। तो ये केक टिन ली है मैंने, इसमें थोड़ा सा ऑयल लगाकर मैदा डस्ट कर रखा है। तो ये तैयार कर रखा है मैंने केक डालने के लिए। केक का बैटर डाल दिया इसके अंदर। और यहाँ पर पानी में पानी चढ़ा है, एक कढ़ाई के अंदर डेढ़ गिलास पानी डाला था और एक साथ में रिंग रख दी है ताकि स्टीम से बनाएंगे हम इस केक को। और इस केक टिन को आप इसे दो से तीन बार इस तरह से टैप कर लीजिए। पानी अच्छे से बॉईल होने लग जाए तब आप इसमें ये केक टिन रख दीजिए। और अब हम इसमें लेड लगा देंगे, ढक्कन लगाकर बंद कर दीजिए इसे इस तरह से। अभी हम इसे पकाना है दस से पंद्रह मिनट के अंदर। दस से पंद्रह मिनट के अंदर आपकी केक बनकर तैयार हो जाएगी। यहाँ पर मुझे सिर्फ दस ही मिनट लगे। अब मैं इसे टूथपिक से चेक कर लेते हैं। ये देखिए बिल्कुल प्लेन निकल कर आई है, हमारी केक बनकर तैयार है। तो अब बनाते हैं हम रबड़ी। यहाँ पर एक लीटर दूध लिया है, उसके अंदर मैंने सिर्फ दो चम्मच चीनी डाली है, क्योंकि रबड़ी को हम बॉईल करके एक चौथाई ही रखेंगे तो इसमें चीनी इतनी ही काफ़ी होगी।
अब हमें इसे बॉईल होने देना है, सिर्फ एक चौथाई बच जाए तब तक हमें इसे उबालना है दूध को। तो बहुत ही टेस्टी सी रबड़ी बनकर तैयार होगी। साथ में इलायची पाउडर डालेंगे थोड़ा सा और साथ ही केसर का दूध डालूंगी। केसर मैंने सैफरॉन भिगा के रख दी थी दूध के अंदर और ये इसमें डाल दिया है मैंने। और दूध देखिए ये हमारा बिल्कुल रबड़ी बनकर तैयार हो गया है। वन फोर्थ ही बचा है ये यहाँ पर। तो ये यहाँ पर इसे सैफरॉन वाला आपके पास अगर ना हो तो आप इसमें रोज़ वाटर डाल सकते हैं, आप इसमें केवड़ा डाल सकते हैं। अब हम इस केक को हम इस एक फॉर्क की सहायता से इस तरह से सारे में छेद कर देंगे ताकि जब हम रबड़ी इसके अंदर डालें तो अंदर तक रबड़ी अच्छे से शोक कर जाए केक हमारी। तो इस तरह से एक फॉर्क की सहायता से आप केक में इस तरह से छेद कर दीजिए चारों तरफ। ये देखिए चारों तरफ से हमने इस तरह से छेद कर दिया है। अब हम इसे एक बार टैप करके निकाल लेती हूँ। थोड़ा सा हल्का सा टैप करिए पीछे से और आपकी केक आसानी से निकल जाएगी। ये देखिए डिमोल्ड हो गई हमारी केक अच्छे से और देखिए कितनी सॉफ्ट और स्पॉन्जी केक बनकर तैयार हुई है, बिल्कुल रुई जैसी। अब हम इसे केक टिन में वापस डाल देते हैं क्योंकि यहाँ पर हम रबड़ी डालेंगे। तो रबड़ी अच्छे से शोक करने के लिए आप इसे केक टिन में ही वापस डाल दीजिए और रबड़ी अच्छे से चारों तरफ डाल दीजिए। जब आप इसे खाएंगे तो आपको ऐसा लगेगा आप रसमलाई खा रहे हैं, तो ये एक तरह से डेजर्ट हो जाएगा। बहुत ही टेस्टी लगती है ये रसमलाई केक और देखिए कितनी आसानी से हमने इसे बना ली। तो अगर आप बनाएंगे इसे तो मैं श्योर कह रही हूँ आप इसे बार-बार बनाकर खाएंगे, इतनी टेस्टी बनती है ये रसमलाई केक। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर भी बताइएगा कि आपकी रबड़ी केक कैसे बनी है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें मेरे वीडियो को और शेयर करें अपने फ्रेंड फैमिलीज़ के साथ। साथ ही नोटिफिकेशन बेल ऑन करना ना भूलें ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो हमेशा सबसे पहले मिले। Thank you very much for watching my video. मिलते हैं ऐसे ही मज़ेदार नेक्स्ट वीडियो में।